गुड मानिक शुडन्ट, आगे पारिपासिक सब्दा देखेंगे देनी हुणी, तो देनी हुणी एक लेखी दस्ता वाजे, जिसमें दो पक्षकार होते हैं, हुणी लेख़क और हुणी स्विकार करने वाला, भविश्यकी निदारिक तारिक पर निश्शीत रकम चुकाने क conduit, जवाबदारी स्विकार करता, अर्दात की देनी हुंडी जो है, वो उसका दाइत्वर बनता है। हुंडी स्विकार करने वाले के लिए वो देनी हुंडी गिनी जाती है, मतलब कि देंदा के लिए वो देनी हुंडी बनती है, क्योंकि देंदा जो है वो हुंडी स्विकार करता है इस लेखी दस्तावेद में हुंडी स्विकार करने वाला निर्धारित समय पर निर्धारित रकम हुंडी लेख़क को चुकाएगा ऐसा वो लेखित अपनी जवाबदारी स्विकार करता है देनी हुंडी में हुंडी स्विकार करने वाला पक्ने की तारीक पर हुंडी में लिखी रकम हुंडी लिखने वालों को रकम चुका देता है सामाने रूप से देनी हुंडी जो है मैंने पहले ही कहा वो देन्दा में से उपस्थे होता उसके बादे देवा देवा मतलब पेवल तो व्यापारी द्वारा गंधा के व्योगारों के कारण अन्य व्यक्ति ये व्यक्तियों को कोई रखाम वविस्व में चुकानी हो तो उसको देवा के रूप में पैचान दे लेंदारो दैनी मुडी की रकम का देवा में शमावेश किया जया इसके अलावा अन्य देवा में अधत मध्दूरी, अधत वेतन, पेजगी प्राप आज आधी का समावेश किया जाता, पेजगी प्राप आज एक प्रकार का दाइट वर्ग गिना जाता इसके बाद लागत, लागत मतलब उसको इंगलेस में कहा जाता है पॉश्ट, तो कोई भी वस्तो तयार करते हैं, तो कोई भी वस्तो तयार करने के लिए जो भी खर्च होता है, तो वो सभी खर्चों का टोटल किया जाता है, योग किया जाता है, तो उसको कहा जाता है लागत इसके बाद voucher voucher मतलब के account में जो भी व्योवार लिखा जाता है तो व्योवारों का समर्थन देने वाला लिखी दस्तावी मतलब के voucher voucher पर से व्योवार उधार हुआ है व्योवार रोकर हुआ है कि व्योवार खरीदी का है व्योवार बीकरी का है अत्वा तो व्योवार बेंग का है अत्वा तो आवक का व्योवार है संपती का व्योवार है दाइत्व का व्योवार है ये सब पता चलता है तो voucher जो है वो व्यववारों का account पे लिखा गया जो भी व्यववार है वो व्यववारों का समर्थन देने वाला लिखी दस्तावित मतलब voucher इसके बाद बट्टा बट्टा मतलब विश्कांट तो खरीदी या विक्री की रकम में से सर्तों के आदिन अमुक रकम घटाई जाती है और सुधर रकम चुकाई जाती है तो उसकी जो मूल किम्मत है तो मूल किम्मत में से सर्तों के आदिन कुछ रकम घटाई जाती है और जो सुधर रकम चुकाई जाती है उसको कहा जाता है बट्टा तो ये बट्टा जो है वो खरीदी और विक्री के व्योवरों में से उत्वव होता है बट्टा के मुख्या दो क्रकार है व्यापारी बट्टा और रोकर बट्टा पहला देखा जाए तो व्यापारी बट्टा तो व विक्रे के समय कूल किम्मत में से अमूख रकम अथ्वा तो अमूख प्रतिसत रकम घटा दे उसको कादर कहा व्यापारी बत्टा। कि खुजारर के रूप में देखे तो 10,000 का 2% व्यापारी बत्टा रकम घटाने के बाद रकम चुकाते। तो दस अजार का दो क्रति संथ दो सो रुपया, तो अब व्यापारी को 9800 रखं मिलेगे। इसके बाद व्यापारी बट्टा जो है, उसका अकाउंट में जब एंट्री करते तो उसका लेखा नहीं होता, लेकिन व्यापारी बट्टा की घिनती होती है। इसके बाद रोक कर बटा तो बीक्री माल की रकम जल से जल प्राप्त हो इसे तुसे ग्राहगों को आकरशित करने के लिए मिलने योगे रकम में से जो रकम काथ दी जाती है उसे कहा जाता है रोक कर बटा मतलब कि व्यापारी जब माल की बीक्री करते है तो ग्राहगों को आकरशित करने के लिए कुछ कम रकम प्राप्त करे अथवा तो कुछ कम रकम काथ दिया जाता है तो उसको कहा जाता है रोक कर बटा उपर के जो हमने देखा कि 9,800 रुपिय व्यापारी को मिता अब उसमें से व्यापारी 200 रुपिय और बटा दियते है क्योंकि ग्राहग जल से ज़र रकम व्यापारी को चुका दे तो अब 200 रुपिय और बटा दिया जाए तो उसको 9,600 रुपिय व्यापारी को राप्त होत उसको का जाता है रोककर बट्टा रोककर बट्टा का लेखा भी होता है अकाउंट के और उसकी धिल्टी भी होती है जब या पारी बट्टा घटाया जाता है उसके बाद ही रोककर बट्टा घटाया जाता है अगले वीडियो में और हम पारी बासे सब्दा देखें